Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Defence Point. तो दोस्तों, एयरफोर्स और नेवी एग्जाम की तैयारी के लिए आज से हम एक नई सीरीज को शुरू करने जा रहे हैं, जिसमें कि हम स्टैटिक जीके और जीएस के जो टॉप मोस्ट सिलेक्टेड और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हो जाते हैं उनको कवर करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो सीरीज जो है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। और अगर आप लोग चैनल के ऊपर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो बिना किसी देरी के। तो देखिए, पहला क्वेश्चन जो कि आपको दिया गया है कि पृथ्वी के किस बिंदु पर गुरुत्वाकर्षण नहीं होता है। तो ऑप्शंस दिए गए हैं उत्तरी और दक्षिणी ध्रुवों पर, ऑप्शन बी भूमध्य रेखा पर, ऑप्शन सी समुद्र तल पर, या फिर ऑप्शन डी पृथ्वी के केंद्र पर। तो दोस्तों, अगर हम सबसे पहले बात करें आपके ग्रेविटी यानी कि गुरुत्वाकर्षण को लेकर, तो हम जानते हैं कि गुरुत्वाकर्षण जो है वो एक प्रकार का आकर्षण बल होता है जो कि ब्रह्मांड में किन्हीं भी दो वस्तुओं के मध्य कार्य करता है, ठीक है। और पृथ्वी तल से ऊपर या फिर नीचे जाने पर इसका मान भी घटता है। तो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि गुरुत्वाकर्षण का मान शून्य कहाँ पर होता है। तो देखिए, पृथ्वी के केंद्र पर जो है गुरुत्वाकर्षण का मान जीरो होता है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा option D at centre of the earth, यानी कि पृथ्वी के केंद्र पर। अब देखिए अगला सवाल जो कि आपको यहाँ पे दिया गया है कि धान के खेतों में जो है कौन सी गैस निकलती है। तो ऑप्शन है आपके पास में कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, अमोनिया या फिर हाइड्रोजन सल्फाइड। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मीथेन। देखिए, मीथेन को लेकर अगर बात किया जाए ना, तो मीथेन जो एक बायोगैस है और ये जो है ग्रीन हाउस गैसों की श्रेणी में आती है। देखने में ये जो है ना रंगहीन और स्वादहीन होती है और मूल रूप से जो है प्राकृतिक गैस का मूल तत्व भी यही होती है, ठीक है। इसका जो उपयोग है वो ईंधन के तौर पे किया जा सकता है और इसका जो रासायनिक सूत्र है दोस्तों वो सी एच फोर होता है, तो ये भी आप लोगों को याद रखना है। और दोस्तों साथ ही मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा अनअकैडमी के बारे में। दोस्तों अनअकैडमी के द्वारा जो है एनडीए एग्जाम की तैयारी के लिए एक नया बैच लॉन्च किया जा रहा है, जो कि आपका एक कंप्लीट बैच कोर्स होने वाला है एनडीए जीरो एक दो हज़ार तेईस बैच की तैयारी के लिए। दोस्तों इस बैच का नाम रहने वाला है Umang NDA जीरो एक दो हज़ार तेईस, जो कि आपका छब्बीस दिसंबर से लाइव हो जाएगा और इसमें जो है आपको डिफेंस के टॉप एजुकेटर्स के द्वारा पढ़ाया जाएगा, जिनको अभी आप लोग स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। दोस्तों ये जो है एक तरीके से फाउंडेशन बैच कोर्स होने वाला है, जिसमें कि आपको कंप्लीट कोर्स को जो है डिटेल एनालिसिस के साथ में कवर करवाया जाएगा। साथ ही जो है यहाँ पर आपको कंप्लीट स्टडी मटेरियल और मॉक टेस्ट भी देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों इस बैच कोर्स को आप लोग एक्सेस कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ उन्नीस सौ अस्सी रुपए के अंदर। और अगर आप लोग दोस्तों हमारा referral code defence point use में लेते हैं तो उससे जो है आप लोगों को और भी एक्स्ट्रा डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों इस बैच कोर्स के लिए जो लिंक है वो मैं आप लोगों को वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप लोग जो है इसके अंदर इनरोल कर सकते हैं और अपनी प्रिपरेशन को और ज़्यादा बेहतर कर सकते हैं, जिससे कि कहीं ना कहीं आपके सिलेक्शन के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएंगे। और रेफरल कोड Defence Point को यूज़ करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो अब देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री, और यहाँ पर दोस्तों आपके पास में क्वेश्चन है कि किस देश की संसद के निम्न सदन को जो है वोलेसी जिरगा के नाम से जाना जाता है। तो ऑप्शन है आपके पास में अफगानिस्तान, बांग्लादेश, पाकिस्तान या फिर ईरान। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अफगानिस्तान। देखिए दोस्तों इस क्वेश्चन को थोड़ा आप ध्यान से समझिए। देखिए अफगानिस्तान की जो संसद है ना उसको शोरा मिली के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और अफगानिस्तान का जो निम्न सदन है उसको वोलेसी जिरगा के नाम से जाना जाता है। और यहाँ पर ये जो जिरगा है ना ये नेताओं की मतलब कि एक पारंपरिक विधानसभा है जो कि सर्वसम्मति से निर्णय लेती है। देखिए अगला सवाल, तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन दिया गया है कि भारत के डीआरडीओ ने जो है एक चालक रहित लक्ष्य भेदी विमान का निर्माण किया है, तो उसका नाम क्या है। देखिए टेक्नोलॉजी से जुड़े क्वेश्चंस भी आजकल जो है एग्जाम्स में देखे जाते हैं। इस टाइप के क्वेश्चन आपके एयरफोर्स, नेवी और कोस्ट गार्ड में अक्सर देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर आपको क्वेश्चन में ऑप्शंस दिए गए हैं तेजस, नाग, अग्नि थ्री या फिर लक्ष्य टू। तो यहाँ पे दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, लक्ष्य टू। देखिए डीआरडीओ जिसका पूरा नाम होता है रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन, इसके द्वारा जो है आपके लक्ष्य टू जो कि एक पायलट रहित विमान है इसका निर्माण किया गया है, ठीक है। और इसका उत्पादन जो है वो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने किया है, ठीक है। नाउ क्वेश्चन नंबर फाइव, और ये क्वेश्चन जो है आपके लिए और भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है और पूरे पूरे चांसेस बनते हैं इस बार एग्जाम में भी आने के। तो यहाँ पर आपके पास में क्वेश्चन है कि पहली भारतीय स्वदेश निर्मित परमाणु पनडुब्बी का जो है नाम क्या है। तो ऑप्शंस दिए गए हैं आपको INS Sindhu Ghosh, option B K fifteen, option C INS Arihant या ऑप्शन डी आईएनएस विक्रमादित्य। तो दोस्तों आईएनएस अरिहंत जो है ना ये परमाणु शक्ति चालित भारत की पहली पनडुब्बी है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। देखिए इसका जो वजन है ना वो लगभग 6000 टन है और इसको बनाने के बाद में जो है ना भारत छठा देश बन गया है जिसके पास में परमाणु शक्ति चालित एक पनडुब्बी है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों आपको याद होना चाहिए कि अमेरिका, रूस, चीन, ब्रिटेन और फ्रांस ये ऐसे पांच देश हैं जिनके पास में ऑलरेडी परमाणु शक्ति चालित पनडुब्बी है, ठीक है।
Now question number six, और यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है आपके पास में कि वातावरण में जो ओजोन परत होती है ना, इसका जो है क्या प्रभाव है, ठीक है, यानी कि ओजोन परत हमारी किस तरीके से मदद करती है। तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि ओजोन परत जो है ना, ये वायुमंडल में समताप मंडल में पाई जाती है, ठीक है। और ओजोन परत जो है ये सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणें जो होती है ना, उनको अवशोषित करके पृथ्वी पर आने से रोकती है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन सी में भी आपको दिया गया है कि ये सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को छानती है, ठीक है। तो right answer will be option C. तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन, तो यहाँ पर आपके पास क्वेश्चन है कि सिरके में जो है मुख्य रासायनिक तत्व क्या होता है, ठीक है, यानी कि जो विनेगर होता है उसके अंदर मेन केमिकल कंपाउंड कौन सा होता है। ऑप्शंस हैं acetic acid, citric acid, tartaric acid या फिर नाइट्रिक एसिड। तो सिरका जो होता है ये किण्वन से प्राप्त होता है और इसका जो मूल भाग है ना वो एसिटिक एसिड होता है, ठीक है, और ये जो है लगभग चार से आठ परसेंट तक पाया जाता है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए एसिटिक एसिड। दोस्तों अगर आपको वीडियो थोड़ा बहुत भी पसंद आ रहा हो तो इस वीडियो को लाइक करिएगा और एक प्यारा सा कमेंट इस वीडियो के लिए जरूर से करिएगा, ताकि इस सीरीज को जो है हम आगे भी कंटिन्यू रख पाएं। नाउ क्वेश्चन नंबर एट, और यहाँ पे देखिए आपके पास क्वेश्चन है कि किस देश में जो है ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल स्थित है, ठीक है। ऑप्शंस हैं नामीबिया, अर्जेंटीना, मंगोलिया या फिर ऑस्ट्रेलिया। तो दोस्तों ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल जो है ना ये पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया के दक्षिण पूर्वी और दक्षिणी ऑस्ट्रेलिया के पश्चिमी भागों में फैला हुआ है, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन, और यहाँ पर आपके पास में क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी जो है ग्रीन हाउस गैस नहीं है। तो ऑप्शंस हैं ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, जल वाष्प या फिर मीथेन। तो दोस्तों सबसे पहले तो आप ये समझिए कि ग्रीन हाउस गैसें होती क्या है। तो देखिए ग्रीन हाउस गैस जो होती है ना ये जलवायु परिवर्तन के लिए उत्तरदायी होती है। और अगर कुछ प्रमुख ग्रीन हाउस गैसों को लेकर बात करें तो उसमें carbon dioxide, nitrous oxide, methane, chlorofluorocarbon, जलवाष्प, ओजोन ये सब आते हैं, ठीक है। लेकिन दोस्तों ऑक्सीजन जो है ना ये एक ग्रीन हाउस गैस नहीं है, ठीक है। ऑक्सीजन जो है ये प्राणवायु होती है और स्वादहीन और साथ ही जो है गंध रहित भी होती है, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर क्वेश्चन के लिए ऑप्शन ए। अगला सवाल देखिए, तो यहाँ पर आपके पास में क्वेश्चन है दोस्तों कि सामान्यतया जो कृत्रिम बरसात होती है यानी कि आर्टिफिशियल रेन, इसके अंदर जो है कौन से तत्व को प्रयोग में लिया जाता है। तो देखिए ऑप्शंस दिए गए हैं magnesium hydroxide, potassium chloride, silver iodide या फिर जिंक सल्फेट।
तो देखिए जो आपके आर्टिफिशियल रेन होती है यानी कि कृत्रिम बरसात, इसको करने के लिए जो है सिल्वर आयोडाइड को यूज में लिया जाता है, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सिल्वर आयोडाइड। देखिए सिल्वर आयोडाइड जो है ना ये एक अकार्बनिक यौगिक है और ये यौगिक मतलब कि पीला तरीके का ठोस होता है, ठीक है। चलिए नाउ क्वेश्चन नंबर 11 जो कि आपके इस बार का नाविक एग्जाम का भी क्वेश्चन हो जाता है और इसके अलावा जो है ये आपके बीएसएफ एग्जाम में और साथ ही जो है आपके नेवी एग्जाम में भी पूछा गया है। तो क्वेश्चन है कि जर्मन सिल्वर जो है ये किन धातुओं का मिश्रण होता है। तो देखिए ऑप्शंस हैं तांबा, जस्ता और निकल। ऑप्शन बी चांदी, तांबा या कार्बन। ऑप्शन सी चांदी, तांबा और एल्यूमिनियम, या ऑप्शन डी एल्यूमिनियम, जस्ता और कोबाल्ट। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। देखिए आपका जो जर्मन सिल्वर है ये आपके तांबा, जस्ता और निकल से बनता है, ठीक है। और दोस्तों इसको जो है जर्मन सिल्वर इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये चांदी के जैसा दिखता है, ठीक है। और इसमें जो है 60% तक तांबा, 20% तक निकल और 20% तक जस्ता मिला हुआ होता है। नाउ क्वेश्चन नंबर 12, और यहाँ पे क्वेश्चन है आपके पास में कि निम्न में से कौन सी जो है किडनी के मूलभूत निर्माण और कार्य की इकाई है। तो देखिए ऑप्शंस हैं लिम्फोसाइट, नेफ्रॉन, लोबुल या फिर न्यूरॉन। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। देखिए नेफ्रॉन जिसको कि हम किडनी भी बोलते हैं, ठीक है, ये जो है आपके नेफ्रॉन जो है ना किडनी की मूलभूत संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई होती है, ठीक है। और इसका मुख्य कार्य जो है ये मतलब कि ब्लड को फिल्टर करना और पानी जैसे जो पदार्थ होते हैं इनको विनियमित करना होता है, ठीक है। चलिए नाउ क्वेश्चन नंबर 13, और यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है कि किस तिथि को जो है संयुक्त राज्य ने जो है हिरोशिमा के ऊपर अणु बम गिराया था, ठीक है। यानी कि हिरोशिमा के ऊपर जो है यूएस ने एटम बम कब गिराया था। तो देखिए दोस्तों याद रखेंगे कि 6 अगस्त 1945 को जो है अमेरिकी वायुसेना ने जापान के हिरोशिमा पर जो है परमाणु बम गिराया था, ठीक है। और 9 अगस्त 1945 को जो है अमेरिकी वायुसेना ने जापान के नागासाकी में जो है परमाणु बम गिराया था। तो ये दोनों डेट आप लोगों को याद रखनी है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा 6 अगस्त 1945। अगला सवाल देखिए, तो क्वेश्चन नंबर 14 आपको यहाँ पर दिया गया है कि श्रीरंगपट्टनम की जो संधि है जो कि आपके 1792 को टीपू सुल्तान और इनमें से किसके बीच में हुई थी। तो ऑप्शंस हैं Dalhousie, Lord Cornwallis, Warren Hastings या फिर लॉर्ड क्लाइव। तो दोस्तों तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध जो कि 1790 से लेकर 1792 तक चला था और इस युद्ध की जो समाप्ति है वो श्रीरंगपट्टनम की संधि के द्वारा हुई थी। और इसमें जो है ईस्ट इंडिया कंपनी का जो गवर्नर जनरल था वो लॉर्ड कॉर्नवालिस था, ठीक है। और इसने जो है टीपू सुल्तान को संधि करने के लिए मजबूर कर दिया था। तो अंत में जाकर के जो है सत्रह सौ बानवे में टीपू सुल्तान को जो है एक आपत्तिजनक संधि करनी पड़ी थी, ठीक है। तो इसमें जो है अंग्रेजों की ओर से कौन था, तो याद रखेंगे लॉर्ड कॉर्नवालिस। तो right answer will be option B. Now question number 15, और यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो पहला मुस्लिम अध्यक्ष था वो कौन था। तो ऑप्शंस दिए गए हैं Mohammad Ali Jinnah, option B Badruddin Tyabji, option C Maulana Abul Kalam Azad या फिर ऑप्शन डी सैयद अहमद खान। तो कांग्रेस के बारे में आप लोगों को पता ही है कि अठारह सौ पचासी में जो है एलन ऑक्टेवियन ह्यूम के द्वारा जो है बंबई के गोकुलदास तेजपाल स्टेडियम में जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी और इसके जो पहले अध्यक्ष थे वो डब्ल्यू सी बनर्जी बने थे। लेकिन क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है कि पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे कांग्रेस के, तो याद रखेंगे बदरुद्दीन तैयब जी जो है वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे, ठीक है। तो right answer will be option B. Now question number 16, और यहाँ पे देखिए क्वेश्चन दिया गया है आपको कि भारतीय संविधान की जो मसौदा समिति है उसके अध्यक्ष तो कौन थे, ठीक है, यानी कि who was the chairman of drafting committee of Indian constitution. तो आपके पास में यहाँ पर ऑप्शंस हैं doctor Rajendra Prasad, K M Munshi, N S G Iyengar या फिर option D B R Ambedkar. तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा option D B R Ambedkar. देखिए संविधान के प्रारूप समिति या फिर इसको जो है मसौदा समिति भी बोला जाता है, इसका गठन जो है 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ था और इस समिति के जो अध्यक्ष है वो डॉक्टर बी आर अंबेडकर थे, ठीक है। इसके अलावा इसमें जो है और भी कई सदस्य सदस्य भी थे। तो right answer will be option D doctor B R Ambedkar. दोस्तों ये क्वेश्चन जो है काफी बार एग्जाम में आया हुआ है तो बार बार रिपीट भी होते रहता है। एक चीज मैं आप लोगों को यहाँ पर और बताना चाहूंगा कि आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप को जरूर से ज्वाइन कर लें, क्योंकि सारी पीडीएफ्स जो है वो आप लोगों को टेलीग्राम ग्रुप के अंदर देखने को मिल जाएगी। एग्जाम के रिलेटेड जो भी अपडेट्स होती है वो सबसे पहले आपको टेलीग्राम पर मिलेगी। और दोस्तों टेलीग्राम के ऊपर ही जो है हमारे क्विज भी कंडक्ट होते रहते हैं, तो आप लोग जो है उनको भी फ्री ऑफ कॉस्ट अटेंड कर सकते हैं। तो टेलीग्राम ग्रुप की लिंक जो है वो मैं आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप लोग उसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 17, और यहाँ पर क्वेश्चन है कि संसद के दोनों सदनों के संयुक्त सत्र को बुलाने का अधिकार जो है इनमें से किसे प्राप्त है। ये क्वेश्चन आपके एयरफोर्स एग्जाम में पूछा जा चुका है। इसके अलावा जो सीडीएस और एफकेट लेवल के एग्जाम होते हैं उनमें भी देखा गया है। तो ऑप्शंस हैं प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, लोकसभा के अध्यक्ष या फिर राज्यसभा के अध्यक्ष।
तो दोस्तों यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा option B, president of India, यानी कि भारत के राष्ट्रपति। देखिए संसद के सत्र को आहूत करने व विसर्जित करने का जो अधिकार है वो राष्ट्रपति को होता है। ठीक है, चलिए नाउ क्वेश्चन नंबर 18, और यहाँ पे देखिए क्वेश्चन दिया गया है कि निम्न में से किस राज्य में जो है द्विसदनात्मक विधानसभा नहीं है। ठीक है, तो द्विसदनात्मक विधानसभा की बात हो रही है कि कौन से राज्य में नहीं है। तो ऑप्शन हैं बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश या फिर महाराष्ट्र। तो भारतीय राज्यों में अगर देखा जाए तो उत्तर प्रदेश, बिहार, कर्नाटका, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, जम्मू कश्मीर, इन सब में जो है ना द्विसदनीय व्यवस्था है। ठीक है, यानी कि द्विसदनात्मक विधानसभा है। लेकिन दोस्तों मध्य प्रदेश में जो है द्विसदनीय व्यवस्था नहीं है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी एमपी। अगला सवाल देखिए, तो क्वेश्चन नंबर 19 जो कि आपको दिया गया है कि निम्न में से कौन जो है कृष्णा की सहायक नदी नहीं है। ऑप्शन है तुंगभद्रा, भीमा, कोयना या फिर गोदावरी। तो कृष्णा नदी की सहायक नदियों में दोस्तों तुंगभद्रा, घाटप्रभा, मूसी और भीमा आती है। ठीक है, लेकिन दोस्तों गोदावरी जो है ना ये इसकी सहायक नदी नहीं है। देखिए गोदावरी नदी का जो उद्गम है वो पश्चिमी घाट श्रेणी के अंतर्गत त्र्यंबकम पर्वत से होता है। ठीक है, तो याद रखेंगे गोदावरी जो है वो कृष्णा की सहायक नदी नहीं है। नाउ क्वेश्चन नंबर 20 जो कि आज के इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन होने वाला है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको क्वेश्चन दिया गया है कि निम्न में से कौन सा राज्य जो है चीन की सीमा से लगा हुआ है, यानी कि which of the following state shares border with China. तो ऑप्शंस हैं पश्चिम बंगाल, हिमाचल प्रदेश, नागालैंड या फिर उत्तर प्रदेश। तो देखिए भारत के पांच राज्य जिसमें कि सिक्किम, हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर, ये जो है ना चीन की सीमा से लगे हुए हैं। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शंस में तो सिर्फ हिमाचल प्रदेश है, तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हिमाचल प्रदेश। ठीक है, तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको ये सारे 20 क्वेश्चन समझ में आए होंगे। तो अब एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए है क्वेश्चन फॉर यू सीरीज में, जैसा कि हमारे हर वीडियो में होता है। तो आपके लिए क्वेश्चन है कि रामकृष्ण मिशन के संस्थापक कौन थे। तो आपके लिए ऑप्शंस हैं राजा राम मोहन राय, शिवानंद, ऑप्शन सी स्वामी दयानंद सरस्वती या फिर ऑप्शन डी विवेकानंद। तो इसमें से जो भी इसका राइट आंसर है वो आप लोग इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करिएगा। चैनल पर अगर आप लोग पहली बार विजिट किए हैं तो इसको सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकॉन को जरूर से प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आप लोगों को हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी लेटेस्ट अपडेट्स सबसे पहले मिलते रहेंगे। तो हम मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद and thank you so much for watching this video.